नमस्कार साथियों, हाजिर है फिर से नई अपडेट्स के साथ। TGT 7471 और ग्रुप डी कैंडिडेट्स के लिए जो निगाहें आज लगाकर बैठे थे कोर्ट पर, क्योंकि पाँच नंबरों पर जो सुनवाई है वो होनी थी एक्स्ट्रा पाँच नंबर को लेकर जो सामाजिक आर्थिक मापदंड के हैं, लेकिन आज कोर्ट ने अगली तारीख दे दी गई, जिसमें आप देख सकते हैं NOTICE OF MOTION जारी कर दिया गया है और अगली तारीख 12 मार्च 2024 को दे दी गई है। दो सौ सतहत्तर नंबर पर यह केस लगा था ऑर्डिनरी में CWP 605 2023 Arpit Gahlawat versus state of Haryana and others, अंतरिम रिलीफ NOTICE OF MOTION 12 मार्च 2024। साथियों, हालांकि अभी तक जो डिटेल ऑर्डर है वो नहीं आए हैं, डिटेल ऑर्डर के बाद ही पता लगेगा कि उसमें क्या कुछ कहा है, लेकिन अगली जो तारीख है वो दी गई है 12 मार्च 2024 को। उसमें जो भी होगा देखा जाएगा, लेकिन इतना ज़रूर है HSSC अगर चाहे तो पिचानवे में से अब भी रिजल्ट को निकाल सकती है, क्योंकि 59 ग्रुपों का जो रिजल्ट है सी ग्रुप में वो ऐसे ही निकाला गया था, उस पर कोई भी आपत्ति नहीं है कोर्ट को। लेकिन इतना ज़रूर है 5 नंबर के बिना ही HSSC रिजल्ट निकाल सकती है जब तक कोर्ट का फाइनल डिसीजन नहीं आता। पिचानवे में से रिजल्ट HSSC चाहे तो अब भी निकाल सकती है। देखने वाली बात होगी दोस्तों, क्या HSSC फरवरी में ही रिजल्ट निकालेगी। हालांकि पूरी पूरी संभावना है रिजल्ट बिल्कुल निकाला जा सकता है, क्योंकि 59 ग्रुपों का भी जो रिजल्ट है इसी आधार पर आया है। देखेंगे साथियों डिटेल ऑर्डर में क्या आता है। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।